हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel concept with Satyendra में। मैं हूं अविनाश सिंह और आज हम कर रहे हैं 21 फरवरी 2021 की करंट अफेयर्स। तो पहला जो टॉपिक है वो है छत्रपति शिवाजी जयंती। 19 फरवरी को छत्रपति शिवाजी जयंती मनाई जाती है। 2021 में इसकी जो इनकी जो जयंती है वो है 391वीं, ठीक है, 351 साल हो गई जब इनका जन्म हुआ था उससे तब से। इनका जन्म महाराष्ट्र के शिवनेरी के किले में हुआ था। महाराष्ट्र के शिवनेरी के किले में कब हुआ था? 1630 ईस्वी में। इनकी माता का नाम जीजाबाई थी और पिताजी थे शाहजी भोंसले। शाहजी भोंसले या फिर शाहजी राजे भोंसले भी बोलते हैं। ये मराठा साम्राज्य के पहले छत्रपति थे और उसके संस्थापक भी थे। मराठा साम्राज्य की स्थापना इन्होंने ही की थी। 1870 में ज्योतिबा राव फूले द्वारा और बाद में जो शिवाजी हमारे तिलक जी थे, बाल गंगाधर तिलक, उन्होंने अठारह सौ पचानवे में इस जयंती को मनाना शुरू किया। सबसे पहले 1870 में ज्योतिबा राव फूले ने, फिर जब स्वदेशी आंदोलन चल रहा था, स्वदेशी का प्रचार प्रसार चल रहा था, उसके दौरान ही जो तिलक जी थे, बाल गंगाधर तिलक, इन्होंने जो शिवाजी जयंती है उसको बढ़ावा दिया था। ठीक है, तो छत्रपति शिवाजी जयंती 19 फरवरी को मनाई जाती है। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। दादा साहब फाल्के पुरस्कार। इस बार का दादा साहब फाल्के पुरस्कार अवार्ड किसको दिया गया है? के के मेनन को, मोस्ट मोस्ट वर्सटाइल एक्टर की श्रेणी में, यानी कि जो एक्टर सभी तरह के रोल कर सकता हो, सभी भूमिकाएं अच्छी तरह से निभा सकता हो, उनको एक तरह से दिया जाता है। के के मेनन को हैदर मूवी में नेगेटिव रोल के लिए आईफा अवार्ड भी मिल चुका है। जो के के मेनन है, एक्टर हैं, जो हैदर मूवी आई थी उसमें उन्होंने नेगेटिव यानी कि विलेन का रोल भी किया था और उसके लिए उन्हें आईफा अवार्ड भी दिया गया था। बात करें दादा साहब फाल्के पुरस्कार की, तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। ये सिनेमा के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे सर्वोच्च सम्मान है। सिनेमा के क्षेत्र का सर्वोच्च सम्मान है दादा साहब फाल्के पुरस्कार। अमिताभ बच्चन को भी मिला था कुछ टाइम पहले। ठीक है, तो इसको देता कौन है? तो इसको देता है जो हमारा राष्ट्रीय फिल्म, फिल्म पुरस्कार महोत्सव होता है ना, उसके दौरान जो राष्ट्रीय जो फिल्म महोत्सव निदेशालय है उसके अंतर्गत दिया जाता है। ये ये एक तरह से सरकारी एजेंसी है, जो हमारा सरकार का जो मंत्रालय है, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मंत्रालय, उसके तहत ये आता है। ठीक है, जो निदेशालय है वो इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मंत्रालय के तहत आता है और उसी के द्वारा जो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार महोत्सव होता है उसमें दिया जाता है। Go electric campaign, road transport and highway minister Nitin Gadkari द्वारा गो इलेक्ट्रिक कैंपेन लॉन्च किया गया है 19 फरवरी को। इस अधीन इस अभियान के द्वारा इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने के फ़ायदे बताए जाएंगे और साथ ही लोगों को इलेक्ट्रिक वाहन अपनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। तो इम्पोर्टेंट इतना ही है कि गो इलेक्ट्रिक कैंपेन क्या है, ये तो नाम से ही समझ में आ रहा होगा। तो किसने उद्घाटन किया है इसका या फिर किसने लॉन्च किया है? तो road transport and highway minister जो है नितिन गडकरी, उन्होंने इसको लॉन्च किया है 19 फरवरी को।
चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। नर्मदा जयंती 19 फरवरी को नर्मदा रिवर के लिए नर्मदा जयंती मनाई जाती है। ठीक है, ओरिजिन ऑफ नर्मदा रिवर के लिए 19 फरवरी को नर्मदा जयंती मनाई जाती है। नर्मदा जयंती भारतीय लूनर कैलेंडर के अनुसार मनाई जाती है, यानी कि इसकी जो डेट है वो एक फिक्स नहीं है, जो लूनर कैलेंडर होता है उसके अनुसार इसकी डेट भी चेंज हो सकती है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है। नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? मध्य प्रदेश में जो विंध्य का पर्वत है उसकी जो अमरकंटक की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ से निकलती है तथा गुजरात से होकर यह अरब सागर में जा मिलती है। यह विंध्य पर्वत और जो सतपुड़ा पर्वत है हमारा उसके मध्य से होकर बहती है। ठीक है, यह प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों से में से एक है जो अरब सागर में जा मिलती हैं। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। यह नर्मदा नदी पर कुछ टाइम पहले जो नर्मदा बांध बना था या फिर सरदार सरोवर बांध बना था, ये भी काफ़ी चर्चा में रहा है। और नर्मदा नदी के मुहाने पर ही जो हमारे सरदार वल्लभ भाई पटेल की यूनिट, वो unity of statue of unity लगाई गई थी, वो भी इसी नदी के किनारे पर ही लगाई गई है। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। आईडेक्स एंड नेवडेक्स, ये है international defence exhibition and naval defence exhibition. ठीक है, ये पंद्रहवां संस्करण है। ये डिफेंस एग्जीबिशन कहाँ लगे हैं? ये संयुक्त अरब अमीरात यूएई में लगे हैं। ठीक है, यूएई की जो अबू धाबी है वहाँ पे ये 20 से 25 फरवरी के बीच आयोजित होंगे। भारतीय नेवल शिप प्रलय भी इसमें भाग लेगा, भारत भी भाग लेगा आईडेक्स और नेवडेक्स में। पंद्रहवां संस्करण है अबू धाबी यूएई में, ठीक है, ये मनाया जा रहा है, या फिर जो लग रहा है जो एग्जीबिशन वो यूएई अबू धाबी में लग रहा है। अगला टॉपिक है विश्व भारती विश्वविद्यालय। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व भारती विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह को संबोधित किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा विश्व भारती विश्वविद्यालय को फ्री ओशियन ऑफ नॉलेज भी कहा गया है। फ्री ओशियन ऑफ नॉलेज यानी कि जो ज्ञान का जो फ्री निःशुल्क महासागर एक तरह से बोलते हैं, तो वो बोला गया है प्रधानमंत्री मोदी द्वारा। अब बात करते हैं विश्व भारती विश्वविद्यालय के बारे में। विश्व भारती विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी 1921 में। रविंद्रनाथ टैगोर थे, उन्होंने इसकी स्थापना की थी, रविंद्रनाथ टैगोर। यह भारत का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय भी माना जाता है। यह पश्चिम बंगाल के शांति निकेतन में स्थित है, यानी कि कहाँ स्थित है? तो पश्चिम बंगाल। विश्व भारती विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? क्वेश्चन आए तो पश्चिम बंगाल आंसर लगाना है, ठीक है। इसे उन्नीस सौ इक्यावन में संसद द्वारा स्थापित अधिनियम के तहत केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है। उन्नीस सौ इक्यावन में संसद ने एक एक्ट बनाया था, केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम, उसके द्वारा इसको केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया गया। तो इसलिए इसको जो भारत का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय है वो भी बोला जाता है। कब स्थापना हुई थी? 1921 में रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा। कहाँ? पश्चिम बंगाल में। चलते हैं आगे।
सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल, ये क्या है? हाल ही में एसएटी यानी सिक्योरिटीज अपीलेट ट्रिब्यूनल ने सेबी के एक आदेश पर रोक लगा दी है। जो सेबी है हमारा security and exchange exchange board of India, उसके जो एक आदेश था उस पर इसने रोक लगा दी है, जिसके तहत इनसाइडर ट्रेडिंग, इनसाइडर ट्रेडिंग का मतलब है कि मान लो कोई भी कंपनी कोई भी विस्तार करना चाहती है तो जो गुप्त सूचना होती है उसको या तो वो खुद उसका लाभ उठाएँ या फिर किसी को लीक करते हैं वो सूचना, तो जिससे वो फ़ायदा उठा जाए। मानो कि एक कंपनी है जैसे जियो है, जियो भी अपना विस्तार करना चाह रही है, मतलब नया इन्वेस्टमेंट उसमें आ रहा है, जैसे जियो की और फेसबुक की जो पार्टनरशिप हुई थी कुछ टाइम पहले, वही देख लेते हैं। तो जब ये पार्टनरशिप होने वाली होगी, अगर पहले ही हम किसी को लीक कर दें तो कोई पहले शेयर खरीद लेगा, और जब ये पार्टनरशिप या फिर विस्तार वगैरह होता है तो क्या होता है, उसके शेयर की कीमत बढ़ जाती है। तो अगर कोई एक करोड़ रुपए भी लगा रहा है तो हो सकता है उसको डेढ़ करोड़ दो करोड़ रुपए मिल जाए, यानी कि जो शेयर्स की जो कीमत होती है वो बढ़ेगी, फिर बाद में जब बढ़ने के बाद बेच दो तो ये क्या होता है, एक तरह से फ़ायदा हो गया। नॉर्मली तो यही होता है, लेकिन इनसाइडर का ट्रेडिंग का मतलब होता है एक तरह से ये इलीगल एक्टिविटी है, क्योंकि ये जो सूचना होती है, गुप्त सूचनाएँ, जैसे एग्रीमेंट होने वाला है उससे पहले लीक कर दी, किसी को बता दी तो उसने इन्वेस्टमेंट कर दिया, तो ये एक तरह से गलत है, क्योंकि एक व्यक्ति पर्सनल जो है वो लाभ कमा लेगा। तो इसी के आरोप में जो सिक्योरिटी थी उसने ये फ्यूचर रिटेल एक कंपनी है फ्यूचर रिटेल लिमिटेड, उसके चेयरपर्सन और अन्य की जो सिक्योरिटी मार्केट में एक साल के लिए बैन कर दिया था, यानी कि वो एक साल के लिए सिक्योरिटी मार्केट में नहीं आ सकते। जो हमारा प्रतिभूति बाजार होता है, शेयर वगैरह की खरीद फरोख्त होती है, उस मार्केट में नहीं आ सकते, ऐसा सेबी ने बोला था। तो एसएटी ने अभी उस पर रोक लगा दी है। एसएटी एक सांविधिक संस्था है जो सेबी एक्ट उन्नीस सौ बानवे के तहत स्थापित हुआ था। जो सेबी एक्ट 1992 है उसकी धारा है पंद्रह के, उसके द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। जो सेट है यानी कि सिक्योरिटी अपीलेट ट्रिब्यूनल है वो IRDA insurance regulatory authority of India ये होती है, PFRDA provident fund regulatory development authority जो है, और सेबी, इन तीनों के फैसले की अपील की जा सकती है कहाँ पे? एसएटी में। इसकी पावर सिविल कोर्ट के बराबर होती है, जो एसएटी है उसकी पावर सिविल कोर्ट के बराबर होती है, ठीक है। इसके फैसलों के खिलाफ जो अपील है वो सुप्रीम कोर्ट में होती है। यहाँ से अगर जो भी सेबी है या फिर इरडा है या पीएफआरडीए है, इसके जो फैसलों के खिलाफ कहाँ अपील होती है? एसएटी में। और एसएटी के फैसलों के खिलाफ कहाँ अपील होती है? सुप्रीम कोर्ट में। अब बात करें एसएटी की, तो इसमें एक पीठासीन अधिकारी होता है, दो अन्य सदस्य होते हैं, यानी कि टोटल तीन मेंबर होते हैं इसमें, जिसकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा जो सीबीआई है उसकी सलाह पर की जाती है। जो सीजीआई है, सॉरी सीबीआई नहीं सीजीआई, जो हमारा भारत का मुख्य न्यायाधीश होता है सीजीआई, उसकी सलाह पर इसकी जो उससे परामर्श करने के पश्चात केंद्र सरकार जो एसएटी है उसमें जो सदस्य हैं और जो अध्यक्ष है उसकी नियुक्ति करता है, यानी कि एक तरह से जज हो गई है, तो उनकी नियुक्ति केंद्र सरकार द्वारा की जाती है सीजीआई से परामर्श के बाद, यानी कि सलाह के पश्चात, ठीक है।
तो एस एक सांविधिक संस्था है, उन्नीस सौ बानवे का जो सेबी एक्ट आया उसकी धारा थी पंद्रह की, उसके द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय मुंबई में है और इसके खिलाफ जो फैसलों के खिलाफ है वो अपील कर सकते हैं हम सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। अब बात करें सेबी की, तो सेबी भी एक तरह से सांविधिक संस्था है। इसकी स्थापना हुई थी पहले 1988 में, यानी कि उन्नीस सौ अट्ठासी में, लेकिन बाद में पहले ये किसी एक्ट के द्वारा स्थापित नहीं थी, मतलब गैर सांविधिक संस्था थी, बट बाद में जब 1992 में सेबी एक्ट आया तो उसको सांविधिक दर्जा मिल गया। इसका मुख्यालय भी मुंबई में है, ठीक है। ये करती क्या है? ये करती है जो भी शेयर बाज़ार होता है या फिर कमोडिटी बाज़ार होता है, वस्तु बाज़ार, तो उसमें जो भी खरीद फरोख्त होती है उसकी देखभाल करती है। कोई भी इलीगल एक्टिविटी ना हो, जैसे अभी ये हुई तो ऐसी कोई भी काम ना हो, या फिर कोई अन्य जो भी एक्टिविटी होती है रेगुलेशन वगैरह, जिससे कि काम अच्छे से चले। अगर शेयर की कीमत ज़्यादा घट बढ़ रही है तो मार्केट को कुछ टाइम के लिए रोकना, क्योंकि एक अगर बढ़ जाएगी घट जाएगी तो मार्केट में क्रैश की कंडीशन आ जाती है। तो ये सारे काम करती है सेबी। काफ़ी इंपॉर्टेंट संस्था है, भारत सरकार के अंतर्गत ही आती है, ठीक है। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। क्रिस मॉरिस, क्रिस मॉरिस ये दक्षिण अफ्रीका के ऑलराउंडर क्रिकेटर हैं। ये क्रिकेट खेलते हैं, ऑलराउंडर हैं, यानी कि गेंदबाजी भी करते हैं और मतलब प्लेइंग भी करते हैं। इस बार आईपीएल में सबसे महंगे खिलाड़ी बने हैं, यानी कि आईपीएल में जो खरीद फरोख्त होती है खिलाड़ियों की, तो उसमें जो सबसे महंगे बिके हैं वो यही हैं, क्रिस मॉरिस। राजस्थान रॉयल्स ने इन्हें सोलह करोड़ पच्चीस लाख रुपए में खरीदा है। मतलब इनकी जो बोली लगी थी राजस्थान रॉयल्स ने लगाई थी क्रिस मॉरिस की सोलह करोड़ पच्चीस लाख में, जिसकी वजह से यह अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी बन गए हैं। पहले ये आरसीबी में थे, यानी कि रॉयल चैलेंजर, चैलेंजर बेंगलुरु है उसमें थे, लेकिन उसमें ख़राब प्रदर्शन की वजह से वहाँ से इन्हें निकाल दिया गया। फिर बाद में जो इनका रिकॉर्ड देखने के बाद जो राजस्थान रॉयल्स है उस, उसने इनकी बिक्री की, मतलब वही बोली लगाई, तो चौदह जो सोलह करोड़ पच्चीस लाख रुपए में अब इनकी बोली लगी थी। जो पहले सबसे महंगे खिलाड़ी का जो खिताब था वो नाम था युवराज सिंह के। युवराज सिंह 2015 में शायद साढ़े पंद्रह करोड़ के करीब जो बोली लगी थी उनकी, ठीक है। चलते अगले टॉपिक की तरफ। Comprehensive economic cooperation and partnership agreement ये किस देश के साथ हुआ है? भारत ने किया है अभी मॉरिशस के साथ। भारत और मॉरिशस के बीच सी ई सी पी ए ये एग्रीमेंट हुआ है, comprehensive economic cooperation and partnership agreement, ठीक है, भारत और मॉरिशस के मध्य। यह पहला ऐसा समझौता है होगा किसी अफ्रीकन देश के साथ, यानी कि अफ्रीका के जितने भी देश हैं भारत उनसे लगातार प्रयास कर रहा है जो इस तरह के जो एग्रीमेंट हैं, ट्रेड एग्रीमेंट, वो करने की, लेकिन ये पहला देश है जिसके साथ अभी भारत कर पाया है। 2005 से ही भारत और मॉरिशस इसके लिए प्रयास कर रहे थे।
यह एक लिमिटेड एग्रीमेंट है जिसके तहत कुछ ही चीज़ों को कवर किया जाएगा, यानी कि ऐसा नहीं है कि इसके द्वारा सारी चीज़ों को कवर कर दिया गया, लेकिन इसके साथ जो चीज़ें हैं जैसे कि 310 करीब भारत की जो वस्तुएँ हैं उसके निर्यात की जो चीज़ें हैं मॉरिशस में वो खोली जाएंगी। यहाँ पे रेगुलर रूप से जो टैरिफ वगैरह लगता है वो कम किया जाएगा। तो वहीं जो 615 चीज़ें हैं, जो मॉरिशस की 615 चीज़ें हैं उसको भारत में थोड़ा सा रूल्स ढीले किए जाएंगे और उसको जो टैरिफ वगैरह है कम किया जाएगा, उसको आसानी से पहुंच मिलेगी। तो ऐसे ही वस्तु व्यापार और जो सेवा व्यापार है, लोगों की आवाजाही एक देश से दूसरे देश में, ये सब आसान बनेगा इस एक्ट जो भी एग्रीमेंट होते हैं इस तरह के उनके द्वारा। बाकी जो जितने भी एग्रीमेंट होते हैं ट्रेड से रिलेटेड, हमारे यूट्यूब चैनल पे थोड़े टाइम बाद आपको एक वीडियो, वीडियो मिल जाएगी इसी के लिए। जितने भी एक्ट होते हैं उसमें अच्छी तरह से समझाया जाएगा कौन से एक्ट में क्या-क्या होता है, कौन सी चीज़ें कहाँ पे जाती हैं, कौन सी नहीं जाती हैं। ठीक है, तो अभी बात कर लेते हैं मॉरिशस की। मॉरिशस है तो वैसे हिंद महासागर में, लेकिन ये अफ्रीकन देश माना जाता है। देखिए ये है मेडागास्कर, उसके लेफ्ट में है अफ्रीका, अफ्रीका के बाद मेडागास्कर, फिर आगे जाके है मॉरिशस। है तो ये हिंद महासागर में, लेकिन अफ्रीका का देश ही माना जाता है। एक द्वीपीय देश है। तो चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। विश्व पेंगोलिन दिवस 20 फरवरी को विश्व पेंगोलिन दिवस मनाया जाता है। पहली बार 2012 में मनाया गया था विश्व पेंगोलिन दिवस। पेंगोलिन एक मैमल होता है जिसका इलीगल शिकार और व्यापार किया जाता है और इस शिकार की वजह से ये एक तरह से विलुप्ति की कगार पर पहुंच रहे हैं धीरे धीरे। पेंगोलिन मुख्यतः एशिया और अफ्रीका में मिलते हैं। जो प्राकृतिक रूप से जो पेंगुइन है एशिया और अफ्रीका में मिलते हैं। भारतीय पेंगोलिन आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है, जो है एंडेंजर्ड जो श्रेणी है उसमें है, यानी कि जो काफ़ी ख़राब स्थिति है इनकी। एंडेंजर्ड यानी कि विलुप्ति के कगार पर पहुंच रहे हैं। एंडेंजर्ड के बाद होता है क्रिटिकल एंडेंजर्ड और उससे पहले वल्नरेबल होता है, और क्रिटिकल एंडेंजर्ड के बाद फिर एक तरह से एक्सटेंट की श्रेणी में आता है, एक्सटेंट एंड वाइल्ड और एक्सटेंट टोटल ख़त्म। ठीक है, तो काफ़ी ख़राब स्थिति है इनकी। और जो कुछ टाइम पहले जो कोरोना वायरस आ रहा था तो स्टार्टिंग में जो बयान आ रहे थे तो उसमें बोला गया था कि पेंगोलिन से फैला है, पेंगोलिन से मानव में आया है, क्योंकि जो चाइनीज़ वाले लोग कुछ भी खा लेते हैं तो पेंगोलिन भी वो लोग खाते हैं। फिर बाद में पता चला कि जो रैट है यानी कि चमगा चमगादड़ है, चमगादड़ से वायरस पेंगोलिन में पहुंचा, पेंगोलिन से इंसानों में आया। तो जो पेंगोलिन की बात की जा रही थी वही पेंगोलिन है। ये देखिए, ये होता है पेंगोलिन। इसके ऊपर जो क्रेटिन की कई सारी मोटी परतें होती हैं यानी कि चमड़ी होती है, इसी के लिए इसका शिकार किया जाता है। बताया जाता है कि इससे जो दवाई वगैरह बनती है, तो दवाई वगैरह बनाने के लिए भी इसका शिकार होता है और चाइनीज़ लोग तो खाते भी हैं। तो आज के डिस्कशन में इतना ही है। देखने के लिए धन्यवाद।